नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी ब्लाउज से नाप लेके एकदम परफेक्ट कटिंग हम कैसे करें। तो देखिए, जैसे कस्टमर हमें ब्लाउज देता है तो बोलता है उसी के नाप का हमारा ब्लाउज बनाइए। तो हमें किस तरीके से ब्लाउज के नाप का हमें ब्लाउज बनाना है, तो आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीका, किस तरीके से हमें नाप लेने हैं और बिल्कुल हमें उसी के बराबर ब्लाउज को बनाना है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे। तो अस्तर को हमें डबल करके रखना है, इस तरीके से डबल किया। अब देखिए हमारे पास ये ब्लाउज है, तो सबसे पहले हमें इसको ऐसे करके डोरी को भी थोड़ा खोल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमें ए नाप लेना है इस तरीके से। तो यहाँ पे कितना आ रहा है, चौंतीस, सत्रह इंच आ रहा है। तो सत्रह इंच आ रहा है हमारा ये एक साइड, यानी कि आगे का पल्लर। अब हमें इसको ऐसे हुक को रखना है। अब यहाँ पे नापेंगे हम शोल्डर, तो इसके शोल्डर आ रहे हैं वो दस इंच के आ रहे हैं, दस इंच के शोल्डर हो गए। अब हमें लेनी है लंबाई। तो देखिए इसकी लंबाई कितनी है, साढ़े बारह इंच। तो देखिए सबसे पहले तो हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। कपड़ा हमारा डबल है, इस तरीके से सत्रह इंच पे हमने एक निशान लगा लिया। अब हमें यहाँ पे लेना है गुंजाइश, तो चार इंच लेंगे हम गुंजाइश। दोनों इंच हमारा दो दो इंच सिलाई के लिए कपड़ा जाएगा। इसमें ही हुक वाली पट्टी, काज वाली पट्टी में जो भी थोड़ा सा कपड़ा जाएगा वो इसी में से जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने आगे और पीछे के दोनों पल्लर काट लिए। अब हमें कपड़े को ऐसे छोटा बड़ा करना है। तो जैसे पीछे की जो हमारी लंबाई साढ़े बारह इंच थी, तो हम यहाँ पे लेंगे साढ़े तेरह इंच, क्योंकि सिलाई में भी कपड़ा जाएगा। आगे का जो पल्लर है वो हमें दो इंच बड़ा लेना है। अगर हमारे पास कपड़ा कम है तो हम एक इंच बड़ा ले लेंगे, डेढ़ इंच बड़ा ले लेंगे, लेकिन हमें एक कपड़ों को छोटा बड़ा करना है, यानी कि आगे का पल्लर हमारा बड़ा होना चाहिए। अब इस तरीके से हम इसको डबल करेंगे। अब हमें शोल्डर लेने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच, क्योंकि सिलाई में भी कपड़ा जाएगा। जब हमारे शोल्डर दस इंच के थे तो हम यहाँ पे साढ़े पाँच इंच ले रहे हैं। अब देखिए आरोमल हम किस तरीके से लें, इस तरीके से देखिए सीधा रखना है हमें और ऐसे करके ऐसे देखना है। तो देखिए छः इंच का आरोमल आ रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे साढ़े पाँच इंच का निशान लगाएं, क्योंकि फिर ये कपड़ा कटिंग में जब आप काटेंगे फिर ये थोड़ा सा फैलता है। साढ़े पाँच इंच का आपको आरुमल लेना है। आधा इंच की दूरी रख के आपको इस तरीके से आरुमल का शेप देना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आरुमल का कटिंग करेंगे। अब यहाँ पे हम निकालेंगे अपना पीछे के पल्लर को इस तरीके से हम डबल करेंगे। गले की चौड़ाई लेंगे हम दो इंच। अब देखिए गले की लंबाई हम जो हमारी गले की लंबाई है उसको रखना है हमें। आगे का हुक खोल लेंगे।
इस तरीके से रखेंगे हम पीछे का गला, यहाँ पे निशान लगाएंगे। इतना हमारा लंबाई में ज़्यादा है गला हमारा, यहाँ से देखिए ऐसे करके रखना है। अगर हमें इसके बराबर कटिंग करनी है ऐसी डिजाइन में, इसी को ऐसे करके निशान लगा लेंगे इस तरीके से। अब देखिए प्लेट का निशान हम कैसे लगाएंगे, एकदम सिंपल तरीका। बीच में हमें ऐसे करके ऐसे करके ऐसे निशान लगाना है, ये हमारा प्लेट का निशान हो जाएगा, पीछे की प्लेट। अब देखिए आगे के पल्लर में हम कैसे निशान लगाएंगे। सबसे पहले आधा इंच हमें यहाँ पे आरुमल का कटिंग करना है। अब हमें आगे का जो गला है इसको ऐसे रखना है, या तो चौक से निशान लगा लें या फिर इसको ऐसे करके कटिंग कर लें। ये हो गया हमारा गला। अब देखिए यहाँ पे हमारा यहाँ तक तीरा है, इसको ऐसे रखना है। और यहाँ पे हमें एक इंच थोड़ा बड़ा रखेंगे, एक इंच ही बड़ा रखना है। इस तरीके से हमने निशान लगाया। अब देखिए यहाँ पे हमने हुक वाली जो पट्टी थी तो वो तीरा लिया इस तरीके से, लेकिन थोड़ा सा हमने एक इंच बड़ा लिया। ये आगे का गले का हो गया। अब आरुमल वाला इस तरीके से लेना है, ऐसे रखना है इस तरीके से। यहाँ पे भी थोड़ा एक इंच बढ़ा लेंगे हम ऐसे। इस तरीके से हमने दो निशान लगा लिए। अब हमारा जो बीच का पार्ट है जहाँ पे हमारी प्लेट है, इसको ऐसे रखना है, ऐसे बीच में भी निशान लगा लिया। अब ये इनको हम मिला देंगे इस तरीके से, मिल गए। अब हमें प्लेट का निशान लगाना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो तीरा है हुक वाला, इसको हमें ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे रखेंगे, यहाँ पे थोड़ा निशान लगा लेंगे प्लेट का इस तरीके से। और जो हमारी लंबाई है प्लेट की उसको ऐसे लेंगे, यहाँ तक आएगी। ये हो जाएगी हमारी नीचे की प्लेट इस तरीके से। अब देखिए बगली की प्लेट का निशान हम कैसे लगाएंगे। आरुमल को ऐसे रखना है हमें यहाँ पे। ये हो गई हमारे आरुमल की प्लेट। हुक वाली जो प्लेट है उसको पट्टी को ऐसे रखेंगे, यहाँ पे निशान लगा लेंगे। ये हो गई हमारी गले वाली जो हुक वाली पट्टी है वो वाली प्लेट। अब हमें आरोमल की प्लेट का निशान लगाना है। तो यहाँ पे हम आगे की जो प्लेट है उसको ऐसे रखेंगे। ये हो गई हमारी आरोमल की प्लेट। अब हमें देखना है दो दो इंच की दूरी होनी चाहिए हर साइड। यहाँ पे भी दो इंच, यहाँ पे भी दो इंच, यहाँ पे भी दो, दो दो इंच हमें यहाँ पे छोटा रखना है, ये हमें ध्यान रखना है इस तरीके से। अब आगे का आरोमल हमें जरूरी काटना है। अब देखिए हमें थोड़ा सा यहाँ पे गोलाई में अच्छे से शेप देना है इस तरीके से। एकदम ब्लाउज के नाप का हमें ब्लाउज बनाना है तो थोड़ी हमें मेहनत करनी पड़ेगी, नापना पड़ेगा।
यहाँ पे लगा लेंगे कैंची के कट। आधा इंच यहाँ पे काटेंगे, क्योंकि इसको जब हम जोड़ेंगे ना तो प्लेट डालेंगे तो ये हमारा छोटा होना चाहिए तीरा। अब हमें बाजू की कटिंग करनी है। अब देखिए यहाँ पे हमारे अस्तर की जो चौड़ाई है वो साढ़े पंद्रह इंच है। इसको हमें डबल करके रखना है। इस तरीके से जो पढ़े लिखे नहीं है वो बिल्कुल कुछ भी नहीं जानते वो भी बना लेंगे। देखिए यहाँ पे हमने अपनी बाजू रखी, इसमें हमें थोड़ा सा बड़ा लेना है, एक इंच बड़ा ले लें थोड़ा सा। इस तरीके से देखें यहाँ पे इस तरीके से इतना बड़ा ले लिए जो सिलाई में जाएगा। यहाँ पे हमने ये निशान लगा लिया। अब हमें क्या करना है, बाजू की कटिंग कैसे करनी है हमें इस तरीके से रखेंगे ऐसे। यहाँ पे देखिए आ रही है ना ये बाजू। अब देखिए चौड़ाई भी हमने इस तरीके से नाप ली। अब हमें यहाँ पे चौड़ाई कम लग रही है तो यहाँ पे कटिंग का कपड़ा जोड़ेंगे, क्योंकि अस्तर में हम चौड़ाई कैसे बढ़ाएं। यहाँ पे मोरी पे हमें बराबर मिल रही है चौड़ाई, यहाँ पे आ जाएगी ये ऐसे करके। अब यहाँ पे जोड़ लगाना पड़ेगा, इसको ऐसे रख लेंगे। जितना भी हमें जोड़ना है कपड़ा हम इस तरीके से चौड़ाई बढ़ा लेंगे। अब हमें इंची टेप थोड़ा सा यूज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे हमें नौ इंच चौड़ाई चाहिए। इस तरीके से देख लेंगे। तो देखिए अगर आरूमल में हम बाजू को जोड़ेंगे तो कम पड़ेगा, लगेगा कि ये बाजू छोटी है, तो हम ये टुकड़ों को जोड़ेंगे ऐसे करके। अब हमें क्या करना है, जो साड़ी का कपड़ा है, मेन कपड़ा है, उसके ऊपर हम इसको रखेंगे, लेकिन हमें साड़ी का कपड़ा थोड़ा सा बड़ा ही काटना है, क्योंकि साड़ी का कपड़ा होता है वो सिल्की होता है। तो कभी भी आप ये गलती ना करें कि अस्तर के बराबर काट लें और ये कपड़ा फैलते भी हैं साड़ी के। तो यहाँ पे हम इसको ऐसे बराबर करके आगे का पल्लर भी बड़ा काटेंगे। तीरे को ऐसे रखना है। ये हमारा नीचे का तीरा हो गया। अब हमें बाजू निकालनी है, तो देखिए पट्टी को निकाल लेंगे, क्योंकि इसकी जो चौड़ाई है वो हमें पूरी लेनी है। यहाँ पे इस तरीके से ले लेंगे।
तो ये हो गई हमारी बाजू की पट्टी। अब हमें इस तरीके से डबल करना है और ऐसे करके रखना है। यहाँ पे हम इस तरीके से रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारी ये दोनों बाजू आराम से आ गई। सबसे पहले हम इसको जोड़ेंगे ऐसे रख के, यहाँ पे सिलाई लगानी है, फिर इसको अंदर की साइड ऐसे करके। अगर आप पे बाजू जोड़ना नहीं आता है तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें, मैंने अभी चार बाजू बताई हैं, बहुत आसान और सरल तरीके से बताई है। जो कम कपड़े हैं उसमें से हमें बाजू कैसे निकालनी है। तो यहाँ पे मेरी ये बाजू की कटिंग भी हो गई है। बाद में हम अस्तर की मेन कटिंग, अस्तर की हमने अच्छे से कटिंग कर ली। पहले पूरे पे सिलाई लगाएंगे, फिर अस्तर के बराबर कटिंग करेंगे। अगर हमें लगेगा कि हमारी चौड़ाई कम है तो इसी तरीके से हमें साड़ी के जो टुकड़े हैं उनको काटना है और फिर हम बाजू में जोड़ेंगे। ये पट्टियाँ, चार पट्टियाँ निकाल लेंगे अगर हमें लगेगा तो बाजू की चौड़ाई कम है। पहले हम इसको नापेंगे आरूमल के ऊपर रख के। तो हमने ये चार पट्टियाँ काट ली हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्लाउज के नाप की आपको कटिंग बताई है। अगर आप पे स्टिचिंग नहीं आती है तो प्लीज़ चैनल में देख लें, मैंने बहुत आसान और सरल तरीके से स्टिचिंग भी बताई है। तो वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो यहाँ पे जो आसान और सरल तरीका वही मैंने आपको बताया है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर हाँ, अगर कुछ पूछना चाहते हैं या कुछ सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। और जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।